नमस्कार, कार्यक्रम में आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत है। आपके साथ मैं हूँ मोहिता कोठियाल मनादुली। दर्शकों, अगर आपसे मैं कहूँ कि एक आदर्श व्यक्ति की पहचान क्या है तो आप कहेंगे जो सत्यनिष्ठ हो, कर्तव्यनिष्ठ हो और भ्रष्टाचार से मुक्त हो, वही एक आदर्श व्यक्ति है। तो क्या अगर आदर्श व्यक्ति की पहचान यही है तो इस पैरामीटर में हम लोग फिट बैठते हैं? वर्तमान समय भ्रष्टाचार को इस कदर समाज में रच बस गया है कि हम ना चाहते हुए भी इस पे दलदल में फंसते जा रहे हैं। तो इसी संबंधित हमारा आज का विषय भ्रष्टाचार निवारण में विजिलेंस की भूमिका, जिस विषय में बातचीत करने के लिए हमारे साथ हमारे बेहद खास मेहमान मौजूद हैं। हमारे साथ डीआईजी विजिलेंस कृष्ण कुमार जी मौजूद हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत आपका।
जी नमस्कार, थैंक यू.
दर्शकों, आपको बताऊं कि हर साल सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती पर केंद्रीय सतर्कता आयोग उनके सप्ताह को सतर्कता जागरूकता सप्ताह के तौर पर मनाता है, जिसका मुख्य उद्देश्य यही होता है कि जनता को भ्रष्टाचार निवारण के लिए जागरूक किया जा सके, क्योंकि अगर भ्रष्टाचार मुक्त समाज होगा तभी हम एक बेहतर समाज की अवधारणा को चरितार्थ कर सकते हैं। तो दर्शकों, ये हमारा सजीव प्रसारण है। अगर आप इस संबंध में, इस विषय के संबंध में कोई भी प्रश्न करना चाहते हैं तो आप हमें कॉल कर सकते हैं। इसके लिए आप हमारे टेलीफोन नंबर नोट कर लीजिए। हमारा नंबर है zero one three five two double six double three five और हमारा दूसरा नंबर है zero one three five two double six five four seven eight. दर्शकों, ये हमारा टेलीफोन नंबर उम्मीद करती हूँ कि आपने नोट कर लिए होंगे। जब भी आप हमें कॉल करें तो कृपया नेटवर्क क्षेत्र में आकर ही प्रश्न करें और अपनी टीवी की वॉल्यूम थोड़ा कम कर दीजिए ताकि हम आपके प्रश्न को बेहतर तरीके से समझ सकें और हमारे जो मेहमान यहाँ पर मौजूद हैं वो उसका प्रश्न का उत्तर दे सकें। तो चलिए दर्शकों, कार्यक्रम की शुरुआत यहाँ पे करते हैं। सर, इस वक्त हम सतर्कता जागरूकता सप्ताह मना रहे हैं और हम यहाँ मौजूद भी हैं, तो बहुत आवश्यक ये हो जाता है कि पहले हम विजिलेंस की जो भूमिका है उसे समझें।
जी देखिए, एक्चुअली सबसे पहले मैं ये कहना चाहता हूँ भ्रष्टाचार क्या है।
जी।
एक पब्लिक परसेप्शन है, करप्शन मतलब जो भी गलत करते हैं वो करप्शन है।
जी।
लेकिन अगर लीगली बात किया जाए तो करप्शन वो है जो एक सरकारी आदमी, सरकारी कर्मचारी या अधिकारी करता है।
जी।
कि हम घर में ये कहते हैं कि जनरली वो करप्ट आदमी है, उसका आच, आचरण ठीक नहीं है।
जी।
लेकिन जहाँ तक लीगल बात है एक सरकारी कर्मचारी के डेफिनेशन में जो आते हैं, उनका इसमें अगर फाइनेंशियली कोई बात गलत होता है उसको भ्रष्टाचार के डेफिनेशन में आता है।
जी। जी।
और एक भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम है हमारा 1988 एक सेंट्रल एक्ट है, उसके तहत एक ये कानूनी जुर्म है।
जी। जी।
तो बेसिकली ये भ्रष्टाचार है, उसको मिटाने के लिए, बेहद कम करने के लिए बहुत सारे संस्थाएँ हैं। सेंट्रल गवर्नमेंट में अपने संस्थाएँ हैं, सीवीसी है, सीबीआई है।
जी।
उसी तरह स्टेट गवर्नमेंट में हर ऑलमोस्ट हर स्टेट गवर्नमेंट में हमारे पास विजिलेंस एस्टैब्लिशमेंट्स हैं, जिसको अलग अलग नाम से जाने जाते हैं।
जी। जी।
जो UTTARAKHAND का एंड या
सर, हम बातचीत करते रहेंगे, हमारे एक दर्शक जुड़े, माफ़ कीजिएगा आपको रोक रही हूँ। हेलो।
हाँ जी नमस्कार।
जी नमस्कार, कहाँ से बोल रहे हैं आप, नाम बताइए अपना।
हाँ मैं तेजपाल जी से नीलकंठ पौड़ी गढ़वाल से बोल रहा हूँ सर को प्रणाम।
जी, प्रश्न करिए अपना।
हाँ जी हाँ जी मेरा ये प्रश्न है मैं ग्रामीण क्षेत्र में रहता हूँ मैं साथ से ये जानना चाह रहा हूँ सर ग्रामीण क्षेत्र में जब विद्युतीय मतलब बिजली की समस्या होती है जैसे बिजली का जो है मीटर खराब हो जाता है तो अनियमित का बिल आता है उसमें पुराने बिल का रीडिंग दे के बिल नहीं आता है और अनावश्यक बिल थोपा जाता है। और मीटर बदलवाने के लिए जब कर्मचारी को बोलते हैं तो उसके पाँच या छः सौ रुपये मांगते हैं तब मीटर बदलते हैं। तो इसकी बिजली की जो मतलब भ्रष्टाचारी जो शिकायत है इसे कहाँ किया जाए सर? और विद्युत विभाग जो है काफ़ी लापरवाह जो है बरतता है और पैसे माँगता है मीटर बदलने के लिए। और अगर मीटर खराब हो तो बिल को जो है ज़बरदस्ती अनावश्यक देते हैं पुराना बिल दे के बिल नहीं देते हैं सर ये।
जी धन्यवाद प्रश्न करने के लिए। सर, बिजली विभाग के जी।
ये बिजली विभाग से रिलेटेड है। Thank you, सही सवाल था। इसमें दो मुद्दे हैं, एक जो सरकारी कर्मचारी बिजली विभाग के जो परेशान करते हैं और दूसरा है पैसा मांगते हैं।
जी। जी।
जो पहला परेशान करने वाला है, मैंने अभी कहा था ये भ्रष्टाचार की श्रेणी में नहीं आ सकता, लेकिन उसके लिए जैसे आप, आपकी जानकारी के लिए बता दूं, यूपीसीएल में विजिलेंस का एक विभाग है, आप उनके सीनियर ऑफिसर से कंप्लेंट करेंगे, उसके खिलाफ उनके खिलाफ कार्रवाई होगी। लेकिन जहाँ तक दूसरा सवाल है वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, ये है कि अगर कोई सरकारी कर्मचारी, चाहे वो लाइनमैन हो चाहे कोई भी अधिकारी हो, रिश्वत की मांग करता है, पैसा मांग करता है, तो ये अवश्य हमें सूचना करें, हम उसमें कार्रवाई करते हैं। बेसिकली हमारी ड्यूटी वही है। तो इसमें हमारे बारे में कहाँ सूचना दें, कैसे करें, ये फ़ोन नंबर आपको दिया जाएगा। एक हमारे टोल फ्री नंबर है, व्हाट्सएप नंबर है, और आप गूगल में सर्च करेंगे तो विजिलेंस का वेबसाइट भी आ जाएगा।
जी। जी।
तो उसमें से जो भी नंबर है आप कंप्लेन करेंगे, एक बार सिर्फ एक फ़ोन करने की ज़रूरत है, बाकी हमारा काम है और उनको रंगे हाथ पकड़ने का। हम खुशी खुशी आपकी मदद करने के लिए तैयार हैं।
जी बिल्कुल, तो उम्मीद करती हूँ आपको अपने प्रश्न का उत्तर मिल गया होगा। आपको बताऊँ कि यहाँ पर हमारे जो विजिलेंस विभाग का टोल फ्री नंबर है one eight double zero one eight zero double six double six के टोल फ्री नंबर है, जिसमें आप कॉल कर सकते हैं और अपनी कोई भी शिकायत है वो दर्ज करा सकते हैं। और अगर आप व्हाट्सएप करना चाहते हैं कोई भी शिकायत तो आपका नंबर है nine four five six five nine two three double zero. तो ये नंबर लगातार हमारे टीवी स्क्रीन में फ्लैश किए जा रहे हैं। दर्शकों, अगर आपको कोई भी समस्या है तो आप यहाँ पर अपनी शिकायत दर्ज करा सकते हैं। सर, हम यहाँ पर भ्रष्टाचार की बात कर रहे थे हमारे प्रश्न आने से पहले।
इसी में एक्चुअली इसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए एक एक पॉइंट यह है कि जो पब्लिक आदमी कंप्लेन करते हैं, जैसे अभी जिस कॉलर ने कॉल किया था, अगर आप ये चाहते हैं कि आपका नाम
जी। जी। गुप्त रखा जाए।
गुप्त रखा जाए तो ये भी करने की संभावना है।
जी।
स्पेशली जो विसल ब्लोअर है, हमारी ज़िम्मेदारी है उसको गुप्त, गुप्त रखा जाए ताकि उनको कोई हरासमेंट का सामना न करना पड़े।
जी। जी।
तो ये भी हमारी ज़िम्मेदारी है। तो इन the mean time हम पुराने बात पर अगर आगे चलें तो भ्रष्टाचार के अलग अलग डेफिनेशन है।
जी।
उसमें UTTARAKHAND में सरकारी विभागों के जितने भी पब्लिक सर्वेंट्स हैं उनको ये करने के लिए UTTARAKHAND विजिलेंस एस्टैब्लिशमेंट यानी UTTARAKHAND सतर्कता अधिष्ठान जैसे स्टेट बना, उसी के साथ हमारा विभाग का भी स्थापना हुई।
जी। जी।
तो ये बेसिकली एक थोड़ा बेसिक जानकारी दूँ आपको।
जी।
तो यूपी गवर्नमेंट में 1965 में ये एस्टैब्लिशमेंट की स्थापना की थी एक अधिनियम के तहत।
जी।
तो जो UTTARAKHAND स्टेट बना 2000 में, उसी के साथ हमारी भी यहाँ सतर्कता की स्थापना हुई है।
जी।
तो बेसिकली हमारा स्ट्रक्चर ये है कि दो सेक्टर्स हैं, एक गढ़वाल में जिसका हेडक्वार्टर देहरादून में है और एक कुमाऊं में जिसका हेडक्वार्टर हल्द्वानी में है।
जी। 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 सर स्ट्रक्चर की हम बात करेंगे, एक दर्शक हमारे साथ जुड़ गए हैं, उनका पहले प्रश्न ले लेते हैं। हेलो। हेलो।
जी नमस्कार मैम।
जी नमस्कार, नाम बताइए अपना, आप कहाँ से बात कर रहे हैं?
मैं पुष्कर सिंह चौहान बोल रहा हूँ देहरादून से।
जी, प्रश्न करिए सर अपना।
मैम मुझे जी मुझे एक सवाल पूछना है। सर एक जानकारी चाहिए कि जैसे कोई सरकारी कर्मचारी घूस लेता है, रिश्वत लेता है या करप्शन करता है और उस वो एससी कोटे से आता है और कोई उस पर अगर ऐसे कोई इल्जाम लगाए कि उसने करप्शन किया, उसका उसकी रिपोर्ट कर दे कि इसने घूस मांगी है मेरे से, रिश्वत मांगी है, तो क्या वो उस पर पलट के S C S T act लगवा सकता है या नहीं लगवा सकता?
समझा नहीं क्या लास्ट में क्या पूछा?
जी सर, इनका ये कहना है कि अगर कोई ऐसी है जिस पे हम आरोप लगा रहे हैं, हाँ, तो क्या उसमें एस सी एस टी एक्ट लग सकता है?
एस ई ए, अच्छा नहीं, बिल्कुल नहीं। ये S C S T act जिसके एक्चुअली जो विक्टिम है अगर वो एस सी है उसी के हिसाब से लगता है, लेकिन भ्रष्टाचार में सब बराबर है, इसमें कोई एस सी या सवर्ण या ऐसे कुछ नहीं है, सब बराबर है।
जी।
अगर आपका सवाल ये है कि अगर सरकारी कर्मचारी एस सी है तो एस सी एस टी तो बिल्कुल नहीं लगेगा, लेकिन अगर आप विक्टिम एस सी है तो भी भ्रष्टाचार के इसमें S C S T act लागू नहीं होता है।
जी।
ये क्लियर सी बात है।
मतलब ये कह सकते हैं कि भ्रष्टाचार के केस में जो सभी व्यक्ति हैं वो समान रूप से उन पे जो कार्रवाई होती है वो एक समान रूप से ही यहाँ पे होती है।
एब्सोल्युटली। शायद मुझे लगता है कि अभी रिसेंटली जो हमारे यहाँ एक आध घटनाएँ हुई छात्रवृत्ति घोटाले को लेकर, इसी से रिलेटेड होगा अगर ये सवाल, तो इसमें सुप्रीम कोर्ट तक ये क्लियर कर दिया है कि इसमें किसी की जाति, धर्म या किसी से कोई कोई फ़ायदा या नुकसान नहीं होगा।
जी।
सरकारी कर्मचारी सरकारी कर्मचारी है, उसके एक ही जाति है, वो सरकारी कर्मचारी है।
जी बिल्कुल, तो यहाँ पर उम्मीद कर रहे हैं कि आपको अपने प्रश्न का उत्तर मिल गया होगा। यहाँ दर्शकों को ये जानना बहुत आवश्यक हो जाता है कि सरकारी कर्मचारी सिर्फ सरकारी कर्मचारी जाति धर्म के आधार पर किसी तरह की कार्रवाई सतर्कता विभाग द्वारा यहाँ पर नहीं की जाती है। सर बिल्कुल सर, हम स्ट्रक्चर की यहाँ पर हम बात कर रहे थे प्रश्न से पहले, स्ट्रक्चर के बारे में।
जी, बेसिकली <clears throat> हमारा एक छोटा सा ऑर्गेनाइजेशन है TTARAKHAND में, हम डायरेक्टली शासन को रिपोर्ट करते हैं।
जी। जी।
इवन दो ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट हम कह सकते हैं कि ये एक डेपुटेशनिस्ट ऑर्गेनाइजेशन, चूँकि ये भ्रष्टाचार एक क्रिमिनल ऑफेंस है।
जी। जी।
इसमें हम दो टाइप के कार्रवाई करते हैं, एक जांच जो इंक्वायरी जो सरकार हमें सौंपती है, उसके अलावा क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन हम एफआईआर करके, जैसे थानों में होता है किसी के कंप्लेंट पर या सुओ मोटो अपने इस पर हम एफआईआर करके उसमें विवेचना करते हैं।
जी। जी।
तो इसमें स्ट्रक्चर की बात यहाँ तक है, <clears throat> एक सीनियर पुलिस ऑफिसर जो एडीजी या डीजी रैंक के होते हैं, उनको डायरेक्टर के पद से वो बैठते हैं।
जी।
उसके नीचे पूरा पुलिस का स्ट्रक्चर है, एक जैसे डीआईजी है, एसपीज है।
जी।
हमारे दो सेक्टर्स में उसमें दो दो एडिशनल एसपीज एसपी सेक्टर के नाम से हैं, प्लस उनके अलावा विवेचना अधिकारी, इंस्पेक्टर, डिप्टी एसपी, ऐसे ये स्ट्रक्चर है हमारा।
जी।
इसमें हल्द्वानी का एक सेक्टर है जो पूरे कुमाऊं के जुरिस्डिक्शन देखता है, और एक <clears throat> देहरादून का सेक्टर है जो गढ़वाल को देखता है।
जी।
<clears throat> सॉरी।
जी।
इसके अलावा एक हेडक्वार्टर का सेक्टर है जो दोनों के ऊपर सुपरविजन भी करते हैं, और जो इंपॉर्टेंट केस है जिसको स्टेट वाइड रैमिफिकेशंस होते हैं या इंटर स्टेट रैमिफिकेशन होते हैं, उनको विवेचना जांच करने के लिए हमारे हेडक्वार्टर का सेक्टर।
जी।
ये है बेसिक हमारा स्ट्रक्चर।
जी सर, स्ट्रक्चर तो हम समझ गए। सर, यहाँ पर कहीं कहीं भ्रम की स्थिति रहती है सीबीआई और विजिलेंस के बीच में, तो जरा उसे भी क्लियर करें कि सीबीआई और विजिलेंस के कार्य क्षेत्र किस तरह के रहते हैं।
इन शॉर्ट अगर मैं कहूँ तो आप एक आम आदमी को ये सोचना नहीं चाहिए सीबीआई और विजिलेंस में क्या अंतर है, क्योंकि ये तो बेसिकली टेक्निकल मामला है।
जी बिल्कुल। जी।
बेसिक डिफरेंस ये है कि अगर जो कर्मचारी जिसके खिलाफ आरोप है, चाहे वो रिश्वत मांगता है या और भी भ्रष्टाचार का आरोप है, अगर वो सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉई है तो सीबीआई का जुरिस्डिक्शन आता है, अगर वो स्टेट गवर्नमेंट का एम्प्लॉई है तो स्टेट विजिलेंस का जुरिस्डिक्शन आता है।
जी।
लेकिन अगर आपको मालूम नहीं है कि सेंट्रल गवर्नमेंट क्या है, स्टेट गवर्नमेंट क्या है, आपको ज़्यादा सोचने की जरूरत नहीं। आप हमारे पे विजिलेंस को फ़ोन करेंगे तो हम ये देखेंगे सेंट्रल गवर्नमेंट का है तो हम सीबीआई को हैंड ओवर करते हैं। अगर सीबीआई को आप फ़ोन करेंगे और उनको मालूम होता है कि ये स्टेट गवर्नमेंट के एम्प्लॉई है, वो हमें हैंड ओवर करते हैं। तो ये आपस में हम एक कोऑपरेटिव फेडरलिज्म जो कहें उसी के तहत काम करते हैं।
सर, यहाँ पर आवश्यक ये हो जाता है कि हमें ये पता हो कि हमें शिकायत दर्ज कहाँ करवानी है और कैसे करवानी है, लेकिन यही परेशानी है कि हम जो आम जनता है या समाज है, जो वर्ग है, वो नहीं जानता कि उसे शिकायत दर्ज कैसे करवानी है और कहाँ करवानी है।
इसीलिए तो हम ये विजिलेंस अवेयरनेस वीक मना रहे हैं।
जी।
बिल्कुल मैं एक चीज़ में ओपनली मानता हूँ कि ये जहाँ तक पहुँचना चाहिए वहाँ तक हम पहुँच नहीं पाए हैं।
जी।
आने वाले टाइम पे भी हमारे कुछ प्रोग्राम्स है जब हम आम आदमी का पहुँच सके, ये अवेयरनेस बढ़ा सके, ताकि आपको जानकारी हो अगर एक्चुअल में करप्शन क्या है, अगर कि कोई मेनली रिश्वत की डिमांड करता है और, और कोई सूचना है आपके पास, आप किसको ये सूचना देंगे। तो चूँकि आपने सवाल किया, आपके माध्यम से दर्शकों को बताना चाहता हूँ, तो इसमें जो नंबर आपको अभी फ्लैश हो गया है, उसके अलावा आप आजकल तो सबके पास
फ्लैश हो रहे हैं हमारे। जी।
इंटरनेट है, सबके हाथ में है। अगर आप गूगल पे सर्च करेंगे तो विजिलेंस का वेबसाइट का एड्रेस आ जाएगा, उस पर भी हमारे ईमेल एड्रेस, फ़ोन नंबर वगैरह हैं। और आप फ़ोन कर देंगे टोल फ्री नंबर पे, बस उतना करना है, बाकी हमारा काम है। आप उस, हमको उसको परस्यू करेंगे, आपको कॉल बैक करेंगे, आप पर्सनली कॉन्टैक्ट करेंगे और बेसिकली आपका जो कंप्लेंट है वो दर्ज हो वह हम इंश्योर कर लेंगे। तो बस जानकारी इतना चाहिए कि आप या तो आप इंटरनेट पे जाए, नहीं तो हमारा फ़ोन नंबर नोट कर लें।
जी बिल्कुल सर, पर एक डर ये भी रहता है अधिकारी अगर पावरफुल है तो आम जनता है, अगर उनके साथ ये स्थिति होती है कि भ्रष्टाचार अगर उनके सामने हो रहा है तो वो हिम्मत नहीं कर पाते। वो हिम्मत कैसे जुटाए, क्योंकि आपने ही कहा कि ये कहीं ना कहीं अभी हम समाज तक, उस वर्ग तक नहीं पहुँच पा रहे, तो सर वो लोग हिम्मत कैसे जुटाए कि वो लोग आएँ या वो कंप्लेन करें?
जी, इसका एक थोड़ा फिलोसॉफिकल आंसर दूँगा, क्योंकि अगर इंडिया ये कहती, हम लोग ये कहते कि इंडिया आने वाले टाइम पे वर्ल्ड का सुपर पावर बनने जा रहे हैं, तो मुझे तो ये लगता है कि हमें थोड़ा हिम्मत तो जुटानी पड़ेगा।
जी। जी।
और ये बिल्कुल ओपन बात है कि ये डर रहता है कि जिसके खिलाफ हम कंप्लेन कर रहे हैं वो पावरफुल है तो मेरे खिलाफ ये करें।
जी बिल्कुल, हाँ जी सर, कोई कार्रवाई हो सकती है या कुछ मुझे दबाया जा सकता है।
सो हमारा बिल्कुल ये डर ज़रूर है, लेकिन हम उसी के तहत हम आपको ये भी याद दिलाना चाहता हूँ कि एक विसिल ब्लोवर्स एक्ट और जो लोग कंप्लेन करते हैं उनके सुरक्षा के लिए तमाम कानूनी प्रावधान है। यहाँ हमारे डिपार्टमेंट तो है ही, इसके अलावा सरकारी तंत्र है, कोर्ट है, मीडिया है, ओपन मीडिया है हमारे देश में। ऐसा बहुत कम देखने को मिला है कि ऐसे किसी को बहुत ज़्यादा दबाया गया। ऑब्वियसली थोड़ा बहुत होता है तो हम लोग इंटरफेयर भी करते हैं, लेकिन अल्टीमेटली मुझे यही करना है कि जो विजिलेंस से कंप्लेन करता है उनके सपोर्ट करना हमारी जिम्मेदारी है, वो हम करते भी हैं। और थोड़ा हिम्मत आप भी जुटाएँगे तो हम कामयाब होंगे इस बीमारी को मिटाने के लिए।
बिल्कुल, तो दर्शकों यहाँ पर हिम्मत हमें ही जुटानी है, अगर हमें भ्रष्टाचार का निवारण यहाँ पर करना है तो हिम्मत हमें ही जुटानी होगी। लेकिन सर जैसे आपने कहा कि इंटरनेट है, सब कुछ है, लेकिन अगर हम ग्रामीण क्षेत्रों की बात करें, वहाँ कुछ ग्रामीण क्षेत्र ऐसे जहाँ अभी तक विद्युत भी नहीं पहुँच पाई है, तो ऐसे अगर वहाँ इंटरनेट कनेक्शन नहीं है तो वो लोग अगर अपनी कोई शिकायत दर्ज कराना चाहते तो किस माध्यम से कराएँगे?
इसमें जैसे मैंने कहा, अगर आप नज़दीकी थाने में भी जाएँगे तो भी वो लोग डायरेक्ट करेंगे, और इंटरनेट नहीं है, आप डायरेक्टली आना चाहते हैं तो इतना ही कि हमारे ऑफिसर से एक देहरादून में हरिद्वार बाईपास में है, आप पर्सनली आके आप कंप्लेंट करें, सबसे आइडियल सोल्यूशन तो वही होगा।
जी।
इसके अलावा जैसे मैंने कहा कुमाऊँ में एक सेक्टर ऑफिस हमारे हल्द्वानी में है। इसके अलावा जैसे आपने कहा जैसे पहाड़ी क्षेत्र है, हमारे स्टेट तो पहाड़ पहाड़ के हैं, तो आउटरीच के लिए हमने दो सब सेक्टर भी खोले हैं, एक श्रीनगर में और एक अल्मोड़ा में।
जी।
तो वहाँ भी आके आप किसी से भी पूछ लेंगे, पुलिस वाले से या किसी से, आप डायरेक्ट आप, आपको डायरेक्ट करेंगे वहाँ पहुँचने के लिए। और आज के ज़माने में मुझे लगता है कि ऑलमोस्ट सभी के पास मोबाइल फ़ोन है, तो फ़ोन नंबर इतनी बड़ी इश्यू नहीं है। आप phone phone is the best solution जहाँ तक आप मेरे से पूछेंगे तो।
जी सर बिल्कुल, सतर्कता सप्ताह अभी यहाँ पे चल रहा है, इसमें किस तरह के कार्यक्रम इस वक्त चलाए जा रहे हैं?
ये बेसिकली हर साल एक सेंट्रल विजिलेंस कमीशन है, जो सतर्कता आयोग है सेंट्रल का, उनके डायरेक्शन के तहत पूरे देश में ये मनाए जाते हैं।
जी।
तो अभी तक हमारा प्रोग्राम्स जितने भी हैं, चाहे वो सीबीआई हो चाहे वो स्टेट की विजिलेंस हो, हम आ, सरकारी ऑफिस में जाते हैं, उनको जागरूक कर, करते हैं और कुछ पब्लिक प्रोग्राम भी करते हैं और लिमिटेड इसमें जैसे स्कूल्स वगैरह में जाके।
जी।
जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट में ये इसलिए जागरूकता करते हैं कि कुछ लोगों को, सरकारी कर्मचारी को भी ये डर रहता है कि इसमें प्रोसीजर में अगर अनजाने में कोई गलती हुई तो मैं फंस तो नहीं जाऊंगा, इस टाइप के काफ़ी डर रहते हैं। तो उसको दूर करने के लिए हम प्रयास करते हैं और उनको थोड़ा सतर्क करने की, सजग करने की और थोड़ा डिटरेंस डालने की भी कोशिश करते हैं कि ये ये भ्रष्टाचार की श्रेणी में आते आते हैं और आप करेंगे तो आपको खिलाफ कानूनी कार्रवाई भी हो सकती है। तो बेसिकली पब्लिक आउटरीच एक हफ्ते में हम इतना ही कर पा रहे हैं।
जी सर, बिल्कुल कार्यक्रम ऑर्गेनाइज यहाँ पे किए जा रहे हैं। आपने कहा कि स्कूल तक भी आप लोग पहुँच रहे हैं और जो सरकारी संस्थान वहाँ आप लोग अवेयरनेस प्रोग्राम यहाँ पे चला रहे हैं। सर, इसका परिणाम आपको अभी तक, जब से हमारे राज्य का गठन हुआ है तब से आप लोग का भी गठन हुआ है, अब तब से और अभी तक आपको क्या लग रहा है कि कितना इसका परिणाम सामने आया है?
जी बिल्कुल परिणाम है। स्पेशली मैं अगर मैं UTTARAKHAND की बात कहूँ तो काफ़ी जागरूक स्टेट है, स्पेशली इवन यूपी से भी कंपेयर करें तो भी लोग जागरूक हैं, लोग अप्रोच करते हैं हमें। अभी तक अगर डेटा की बात करें, करीब 19-20 साल के हमारे यात्रा में 200 से ज़्यादा ट्रैप हुए हैं, यानी एवरेज 10 से भी ज़्यादा पर साल। ये तो अच्छा एक रिजल्ट है। इसके अलावा भ्रष्टाचार के अन्य तमाम केसेस, जैसे हमें कई सूचनाएं ऐसे मिलती हैं कि फ़लाने अफसर के पास आय से अधिक इतने अकूत संपत्ति है, जिसकी हम जांच करते हैं। तो पब्लिक के सपोर्ट के बिना हम चल नहीं सकते। जैसे आपने कहा 200 से ज़्यादा ट्रैप होना हमारे जैसे छोटे स्टेट के लिए एक बड़ी बात है। तो ऑब्वियसली हमारे पब्लिक जागरूक है और जहाँ तक मेरा एक्सपीरियंस है, मीडिया से भी काफ़ी प्रभावित है। जैसे अखबार है, टीवी है, ऑलमोस्ट मुझे लगता है कि सभी घरों में है। तो अवेयरनेस है, लेकिन जितना तक होना चाहिए उतना है, ये मैं यकीनन बोल नहीं सकता।
सर, जिस तरह अगर कोई केस आता है, अगर कोई किसी के साथ भ्रष्टाचार का कोई इस तरह का केस होता है, ऐसे में क्या आप लोग कोई शपथ पत्र या कुछ मांगते हैं कि ये कैसे मानेंगे कि ये जो बोल रहा है वो सच्चाई है? क्योंकि सिर्फ इसलिए नहीं कि किसी ने बोला कि मेरे साथ भ्रष्टाचार हुआ है, क्या अपनी तरह से कोई इन्वेस्टिगेशन आप लोग भी करते हैं?
जी, अगर अब आप हमारे एक्सपीरियंस पूछें तो अभी तक हमारे पास रॉन्ग कंप्लेंट, गलत कंप्लेंट बहुत ही कम या ना के बराबर आए हैं।
जी। जी।
क्योंकि हमारा एक्सपीरियंस ये रहा है कि एक आम आदमी कंप्लेंट तभी करता है जब पानी नाक के ऊपर हो जाता है, तब तक वो बर्दाश्त कर लेता है, चाहे उसको जानकारी हो, जागरूकता हो, उसके बावजूद।
जी।
ये हमारी एक विडंबना है कि हम अपने आप को भ्रष्टाचार मुक्त देश
मतलब हम ये मान सकते हैं कि भ्रष्टाचार को भी हम लोग बर्दाश्त कर रहे हैं।
बर्दाश्त कर लेते हैं,
क्षमता जब निकल जाती है, हमें लगता है अब नहीं बर्दाश्त हो रहा, तब जाके हम विजिलेंस के पास आ रहे हैं।
तभी जाके ज़्यादातर लोग, फिर भी कुछ लोग हैं जो बिल्कुल प्रोएक्टिवली काम करते हैं, जो ऐसे लोग हैं जो कहते हैं कि हम भ्रष्टाचार बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करेंगे, जो भी होगा देखा जाएगा, इस स्टेप में भी आते हैं।
हाँ जी।
लेकिन जहाँ तक आपका सवाल है, इसमें हमारे एक इंटरनल मैकेनिज्म है, जो कंप्लेंट्स आती हैं उनको हम वेरीफाई करते हैं अपने लेवल पे, गोपनीय रूप से उसको वेरीफाई करते हैं कि कोई रंजिशन तो नहीं करता है कोई, और किसी के खिलाफ कोई पर्सनल राइवलरी या कुछ तो नहीं है। वे वेरीफाई करने के बाद हम संतुष्ट होने के बाद ही उसमें आगे बढ़ते हैं, कार्रवाई करते हैं, ताकि हम ये भी देखते हैं, ये भी हमारी जिम्मेदारी है कि कोई निर्दोष व्यक्ति हमारे कारण हरास न हो, जो सही व्यक्ति है उसको कोई आदमी गलत तरीके से फंसा न ले, तो ये हम इंश्योर करते हैं।
सर बिल्कुल, ये तो इंश्योर करता है। अगर कोई, आपने कहा वैसे ना के बराबर केसेस आते हैं कि कोई झूठ बोल रहा है, लेकिन अगर फिर भी अगर ऐसा कोई केस सामने आता है तो फिर उसमें किस तरह की कार्रवाई उसके खिलाफ की जाती है?
जी, इसमें गलत कंप्लेंट किसी के खिलाफ करने के लिए, क्योंकि हम आईपीसी इंडियन पिनल कोड का भी सहारा लेते हैं, इसमें एक धारा है एक सौ बयासी, तो उसके तहत हम उनके खिलाफ कार्रवाई करने में सक्षम हैं, क्योंकि अभी तक ऐसे कुछ कंप्लेंट चूँकि हमारे संज्ञान में नहीं आया, लेकिन ये भी हो सकता है कोई गलत कार्रवाई किसी के खिलाफ गलत कंप्लेंट करता है, उस व्यक्ति के खिलाफ भी कार्रवाई करने के लीगल प्रावधान है।
जी सर, अगर वर्तमान समय की हम बात करें सर, अभी इस समय किस किस तरह के कार्यक्रम चल रहे हैं?
जैसे मैंने कहा, सरकारी विभागों में, जैसे इवन सेंट्रल गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन से भी हमें इनविटेशन आए थे, जैसे नाबार्ड है, बाकी विभाग हैं, तो हमारे ऑफिसर्स वहाँ जाके अवेयरनेस प्रोग्राम चलाते हैं। एक आध हरिद्वार, उधम सिंह नगर जैसे जिलों में हमने पब्लिक में कुछ प्रोग्राम चलाए हैं पहले। कुछ स्कूल्स में चूँकि कैरेक्टर फॉर्मेशन बचपन से ही होता है, तो हमको फोकस करते हैं कि बच्चों को ही, क्योंकि बड़े बन के वही सरकारी कर्मचारी बनना है, वही कंप्लेनेंट बनना है, उन्हीं को यह जानकारी होना चाहिए कि भ्रष्टाचार क्या है, ये गलत चीज़ है। तो स्कूल्स को भी हम टारगेट कर रहे हैं। बेसिकली हमारा पब्लिक आउटरीच यहाँ तक है, और इसके अलावा कुछ जैसे सिनेमा थिएटर्स वगैरह में हम अपने अवेयरनेस ये शॉर्ट, हाँ ये चलाते हैं, शॉर्ट क्लिप्स वगैरह।
अवेयरनेस प्रोग्राम।
तो बेसिकली यही करते हैं।
सर फिर अब वही प्रश्न मैं दोबारा कर रही हूँ कि आम जनता तक पहुँचने के लिए क्या अब आपके किसी तरह के प्रोग्राम चल रहे हैं कि आप आम जनता तक भी पहुँचे? क्योंकि सर हैरेसमेंट तो उन्हीं का हो रहा है आम जनता का।
बिल्कुल बात सही है। एक्चुअली हम ऐसे प्रोग्राम डिवाइस कर रहे हैं, आने वाले एक साल में हम मैक्सिमम पब्लिक तक पहुँच सके, जहाँ ज़्यादा पॉपुलेशन है, जहाँ ज़्यादा करप्शन की चांसेस है। जैसे हम कहें तो जैसे प्लेन डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ करप्शन की शिकायत ज़्यादा आते हैं, शायद करप्शन ज़्यादा भी होते होंगे, क्योंकि जहाँ तक पहाड़ का सवाल है ज़्यादातर लोग एक दूसरे को जानते हैं। शायद मेरा परसेप्शन ये है कि वहाँ करप्शन थोड़ा कम होगा, मतलब वन टू वन करप्शन। जहाँ तक सिस्टमिक करप्शन का सवाल है, ये ऑब्वियसली ये ऑल परवेडिंग है तो उसके लिए हमें इंटेलिजेंस कलेक्शन का एक मैकानिज्म है, हम अपने इंटेलिजेंस मैकानिज्म से इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं, उसके तहत कार्रवाई करते हैं। जहाँ तक पब्लिक आउटरीच का सवाल है, जैसे मैंने कहा कि हमारे चार जगह पे हमारे दफ्तर हैं, देहरादून, हल्द्वानी, श्रीनगर और अल्मोड़ा, तो वहाँ से भी पब्लिक को अवेयर करने के प्रोग्राम हम चलाते रहते हैं।
सर, एक आम इंसान सिर्फ भ्रष्टाचार तभी हो रहा है अगर हमसे कोई पैसे मांग रहा है या भ्रष्टाचार के कोई अन्य रूप भी हैं?
अब थोड़ा टेक्निकल डिटेल में जाना चाहेंगे तो मैं बता सकता हूँ।
जी।
1988 का एक एक्ट था, उससे पहले 1947 का एक अधिनियम था। 1988 के अधिनियम के तहत कुछ धाराएँ थी जिसके तहत अगर कोई सरकारी कर्मचारी कोई तीसरे व्यक्ति को लाभ पहुंचाता है, अनलॉफुल लाभ पहुंचाता है, वो एक जुर्म था।
हम्म।
लेकिन 2018 में जो अमेंडमेंट हुई उसके तहत कुछ धाराओं को कम कर दिया, इसको प्रैक्टिकल शायद दिक्कतें फेस करने पड़ी होंगी। तो उसके तहत आज के तारीख में बेसिक अगर आप सिंपल वे में पूछेंगे तो एक सेक्शन सेवन जो कहते हैं, जिसको हम ट्रैप कहते हैं, आप अखबार में पढ़ा होगा, जो रिश्वत माँगता है वो एक अपराध है।
जी।
दूसरा, जो आय से अधिक संपत्ति, अगर कोई सरकारी कर्मचारी मान लो अपने 10, 15, 20 साल के नौकरी में इतने साल के <clears throat> अवैध वसूली के कारण जो संपत्ति खड़ी की है, अर्जित की है, उसके खिलाफ भी हम कानूनी कार्रवाई करते हैं।
जी। उसने अर्जित की है।
उसके अलावा जो भी अपराध के श्रेणी में जो आने वाले हैं, जैसे दलाल है, वो भी इसी अपराध केस में आता है। अगर कोई आपको कोई <clears throat> सरकारी अधिकारी को अपने पर्सनल इन्फ्लुएंस बता के आपको या इवन ठगने की भी कोशिश करता है तो भी आप विजिलेंस को या सीबीआई को कंप्लेन कर सकते हैं। तो बेसिक अपराध ये है जो आम आदमी से डायरेक्ट रिलेशन में है।
सर, जब आपको इन्वेस्टिगेशन करते हैं तो आप साक्ष्य जुटाते होंगे, तो वो साक्ष्य न्यायालय में, क्योंकि वहाँ भी जो वकील होंगे, वहाँ भी जो प्रक्रिया होती है वो भी अलग होती है, तो क्या कभी मिसमैच ऐसा हुआ है कुछ, कोई ऐसा एक्सपीरियंस?
जी, एक्चुअली जो भी हम, जैसे मैंने कहा कि विजिलेंस से ज़्यादातर लोग या ऑलमोस्ट सभी लोग पुलिस विभाग से हैं, क्योंकि प्रक्रिया वही है क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन का।
जी।
अगर इन्वेस्टिगेशन की प्रक्रिया है तो अल्टीमेटली चार्जशीट या फाइनल रिपोर्ट जो भी है वो अदालत में जाना ही जाना है।
जी। जी।
तो पूरी प्रक्रिया जैसे अन्य अपराधों में होता है वो यहाँ भी चलता है, ट्रायल चलती है, इसमें साक्षियाँ बुलाए जाते हैं, तो ये प्रक्रिया वही होती है। इसमें जैसे हमारे इन्वेस्टिगेशन, प्रोसिक्यूशन, उसके बाद वहाँ साक्षियों का जो परफॉर्मेंस है उसके आधार पर अदालत अपना निर्णय देते हैं। और भ्रष्टाचार से जुड़े हैं तो आजकल भ्रष्ट अदालत भी काफ़ी सीरियस है इस मामलों में।
जी।
उसके बावजूद कभी कभी कन्विक्शंस भी होते हैं, एक आध केस में एक्विटल्स भी हो जाते हैं।
जी।
अगर आप अदालत की बात करें तो ऑब्वियसली ओपन जुडिशरी है तो we are subjected to both.
Ji sir, मैं यहाँ पर क्योंकि दर्शक हमारे लगातार कार्यक्रम में जुड़े हैं, मैं यही चाहूँगी कि आप दर्शकों को ये समझाएँ कि अगर भ्रष्टाचार से मुक्त रहना है तो उन्हें किस तरह अपने आप को तैयार करना होगा, क्या कहना चाहेंगे आप जनता से?
जी, जनता से हम तो यही कहेंगे कि हम सब हमारे देश को एक सुपर पावर बनाना चाहते हैं, तो उसी के तहत चलना है। तो करप्शन एक ऐसे मुद्दा है जो पब्लिक मनी को लूटता है और हमारे देश के विकास को पीछे धकेलता है। जब तक हमारी पब्लिक, आप सब लोग हमारे साथ इस लड़ाई में शामिल नहीं होंगे, ये लड़ाई आगे नहीं जा सकता। तो यही मेरा अनुरोध है कि हम सब मिलकर इस बीमारी को मिटाने की कोशिश करें।
जी सर, बहुत बहुत धन्यवाद तमाम जानकारी के लिए। तो बिल्कुल जिस तरह सर ने हमें बताया कि भ्रष्टाचार एक ऐसा कीड़ा है जो हमारे समाज को, हमारे देश के विकास को अवरुद्ध कर रहा है, तो ज़रूरी हो जाता है कि हम अपने देश के विकास के लिए भ्रष्टाचार से मुक्त रहें और समाज को इस ओर अग्रणी बनाएं, क्योंकि हमारे देश के प्रधानमंत्री भी यही कहते हैं, न खाऊंगा और न खाने दूंगा। तो हमें भी इसी रणनीति को आगे बढ़ाना है। नमस्कार।